नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो मशरूम के बैग पर पानी के स्प्रे को लेकर के बनाया गया है। यानी जो मशरूम के बैग पर आप पानी का स्प्रे करते हैं, कितनी बार करना चाहिए, कब करना चाहिए और इसका क्या लॉजिक है, उस सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए वीडियो बनाया है। तो इसको पूरा सुनिए ताकि आपको समझ में आ पाए, क्योंकि बहुत सारे लोगों के सवाल भी इससे संबंधित आते हैं मेरे चैनल पे, तो मुझे लगा एक वीडियो के माध्यम से पब्लिश करें ताकि बाकी लोगों को भी जानकारी मिल पाए। तो देखिए, इसमें अलग-अलग मशरूम पे जो है अलग-अलग हिसाब से पानी का स्प्रे किया जाता है। तो मैं आपको जो है oyster मशरूम के हिसाब से आपको बता रहा हूँ, बाकी मशरूमों से आप इसको रिलेट कर सकते हैं। सपोज आप oyster मशरूम में बिजाई करते हैं, बैग तैयार करते हैं, तो उसमें क्या होगा कि बिजाई करने के बाद जब आप बैग तैयार करते हैं तो 12 से 15 दिन के लिए उसे आप कमरे में रख देते हैं। तो आपको सिर्फ टेम्परेचर मेंटेन करना होता है, पानी का स्प्रे नहीं करना होता है, ठीक है। जब माइसिलियम रन कर जाता है 12 से 15 दिन बाद, तब उसमें बहुत सारे चेंजेस करने पड़ते हैं, जैसे ह्यूमिडिटी मेंटेन करना होता है, पानी भी देना पड़ता है, हवा भी देना पड़ता है, लाइट देना पड़ता है, सारी चीज़ें आपको मेंटेन करनी पड़ती है। अब पानी के लिए बात हुई है तो पानी का स्प्रे कैसे करेंगे, अब उसकी बात करते हैं। जब माइसिलियम रन कर जाता है oyster मशरूम में, तो उसके बैग पर आपको सुबह शाम पानी का स्प्रे करना पड़ता है। अब पानी कितनी बार देना है, कितना देना है, उसकी बात कर लेते हैं। अगर ह्यूमिडिटी आपके कमरे में 80 से 90 परसेंट मेंटेन हो रही है, इसको ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा, ये बाकी मशरूमों के लिए भी यही लागू होगा, इसलिए इसको समझने की कोशिश कीजिए। अगर आप कमरे में ह्यूमिडिटी 80 से 90 परसेंट मेंटेन कर पा रहे हैं तो आपको जो है सुबह शाम पानी का स्प्रे करना है बस बैग के ऊपर। अगर कमरे में ह्यूमिडिटी आप जो है 70 से 80 परसेंट मेंटेन कर पा रहे हैं तो आपको तीन बार आपको मिनिमम पानी देना ही देना है, तीन बार स्प्रे करना है। और अगर आप ह्यूमिडिटी 60 से 70 परसेंट मेंटेन कर पा रहे हैं तो आपको चार बार मिनिमम पानी का स्प्रे करना पड़ेगा। अब डिपेंड डिपेंड करता है कि ह्यूमिडिटी आपके कमरे में कितना चल रहा है। कई बार क्या होता है, लोगों के कमरे में नाइन्टी परसेंट प्लस ह्यूमिडिटी चल रहा होता है, उस समय आपको जो है दो बार पानी का स्प्रे नहीं करना। नाइन्टी प्लस का मतलब है कि नाइन्टी, नाइन्टी टू, नाइन्टी थ्री चल रहा है, तो इसका मतलब है कि अब आपको जो है आ, सिंगल हो सकता है एक बार आप पानी का स्प्रे कर दे तो हो सकता है दूसरे दिन या तीसरे दिन देना पड़े। क्योंकि नाइन्टी प्लस ह्यूमिडिटी का मतलब सीधा है कि आपके जो बैग पे पानी का स्प्रे एक बार हो जाएगा वो जल्दी सूखेगा नहीं, जब तक वो नमी खत्म नहीं हो जाती वहां से तब तक आपको दोबारा नहीं देना है। तो ये धीरे धीरे एक्सपीरियंस के बेस पे आपको पता चलेगा। कई बार जो है ह्यूमिडिटी ज़्यादा होने की वजह से पानी कम देना पड़ता है, कई बार ह्यूमिडिटी कम होने की वजह से पानी ज़्यादा देना पड़ता है। तो मैंने आपको कैलकुलेशन बता दिया, इसी हिसाब से आपको चलना है। और ह्यूमिडिटी कैसे पता चलेगा, जो ह्यूमिडिटी मीटर होता है वो आपके मशरूम फार्म में होना ही होना चाहिए। बहुत सारे लोग मशरूम की फार्मिंग शुरू कर देते हैं सीखने के लिए, लेकिन जो हाइग्रोमीटर थर्मोमीटर एक ही में आता है दोनों, उसे नहीं रखते हैं। लोगों को पता होता नहीं है कि टेम्परेचर कितना है, ह्यूमिडिटी कितना है कमरे में, पानी का स्प्रे कितनी बार करना है, कैसे करना है, पता ही नहीं चलेगा आपको।
इसलिए जो है हाइग्रोमीटर, थर्मोमीटर आपके mushroom फार्म में होना मैंडेटरी है, जिससे आपको पहले ये पता चल जाए कि कमरे का ह्यूमिडिटी कितना है, कमरे में नमी कितनी है, और नमी के हिसाब से फिर पानी का स्प्रे करना है आपको। तो मुझे उम्मीद है कि ये जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। अगर इसमें कोई सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उस पर जो है आपको जानकारी देने की कोशिश करूंगा। Thank you so much.